जी हां, झारखंड में मतदान से एक दिन पहले वो हो गया जिसकी भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीद तक न की होगी। झारखंड में कुछ ऐसा kalpana soren ने कर दिया कि मतदान से ठीक एक दिन पहले ऐसा लगा कि मानो हर कोई jharkhand mukti morcha की तरफ खींचता हुआ चला आ रहा है। आखिर ऐसा क्या हुआ झारखंड में मतदान के एक दिन पहले कि bjp की सियासी जमीन दरक गई और कांग्रेस गठबंधन वाले jharkhand mukti morcha की पार्टी बल्ले बल्ले इस वक्त कर रही है। बहुत स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं the Rajneeti का विशेष सेगमेंट। मैं हूं जब्बार खान। दोस्तों, खबर और विश्लेषण में आज बात झारखंड के उस एक बड़े दांव की जिसे kalpana soren ने चला और हाईकोर्ट के उस फैसले की जिसकी बुनियाद पर भारतीय जनता पार्टी का सूपड़ा साफ होता हुआ झारखंड विधानसभा चुनाव में दिख रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे मेन स्ट्रीम मीडिया में आपने कुछ सर्वे देखे होंगे जिसमें उन्होंने एक तरफा झारखंड में bjp की सरकार बनाते हुए दिखाया था। मगर झारखंड की जो सियासी जमीन है, झारखंड की जो जमीनी हालात हैं और चुनाव से मतदान से ठीक दो दिन पहले जो kalpana soren ने दांव चला और हाईकोर्ट से जो झटका भारतीय जनता पार्टी को लगा, उसके बाद में झारखंड की सियासी फिजा पूरे तौर पर बदल चुकी है और वहां पर एक बार फिर से कांग्रेस गठबंधन वाली सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, बल्कि झारखंड की सियासत को नजदीक से समझने वाले वहां के वरिष्ठ पत्रकारों से लेकर के वहां के राजनीतिक विशेषज्ञ भी इस बात को कहने लगे हैं। दरअसल झारखंड में jharkhand mukti morcha वाली और कांग्रेस गठबंधन वाली सरकार की तरफ से झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना जो चल रही थी, जिसके तहत ग्यारह सौ रुपए महिलाओं के खाते में डाले जा रहे थे, मगर jharkhand mukti morcha की तरफ से kalpana soren ने, वहां की सरकार ने, वहां गठबंधन की तरफ से ऐलान किया गया कि मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत अब ढाई हजार रुपए दिए जाएंगे दोबारा सरकार बनने पर। भारतीय जनता पार्टी के एक समर्थक ने इस मामले को ले जाकर के हाई कोर्ट में रिट दायर की। दरअसल जो मैया मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना थी, उस सम्मान के खिलाफ में झारखंड के कोर्ट में, इलाहाबाद हाई कोर्ट में इस पूरे मामले पर सुनवाई हुई, लेकिन झारखंड के हाई कोर्ट ने उस रिट को ही, उस एप्लीकेशन को ही, उस अपील को ही खारिज कर दिया जिसमें मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के रद्द करने, रोकने की बात कही गई थी। kalpana soren ने झारखंड हाईकोर्ट से इस फैसले के आने के बाद में भारतीय जनता पार्टी पर हुक्का पानी लेकर के चढ़ गई। kalpana soren, जिनकी सियासत, जिनके भाषण के अंदाज, जिनके भाषण, जिनका भारतीय जनता पार्टी पर प्रहार जिस तरीके से इस चुनाव में दिखा है और जिस तरीके से झारखंड के इस पूरे चुनावी समर में उसका जो प्रभाव पड़ा है, उसकी अच्छे अच्छे राजनीतिक पंडित सराहना करते हुए नहीं थकते हैं। jharkhand mukti morcha के नेता और मुख्यमंत्री hemant soren की पत्नी kalpana soren ने भारतीय जनता पार्टी को ललकारते हुए कहा कि एक वो योजना जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा झारखंड के अंदर है, झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, जिसको bjp बंद करवाना चाहती थी, मगर कोर्ट ने जो फैसला दिया वो फैसला झारखंड की महिलाओं के लिए, वो फैसला झारखंड की महिलाओं को आगे ले जाने के लिए है। और अब झारखंड की जनता पूर्ण रूप से इस चुनाव में jharkhand mukti morcha कांग्रेस गठबंधन की सरकार में दिखाई देगी। दरअसल कई सारे मौकों पर इस बात का विश्लेषण किया जाता है कि महिलाओं का वोट जिस तरफ ज्यादा गया वो पार्टी सत्ता में आती है या सत्ता उसकी बची रहती है। jharkhand mukti morcha की सरकार की तरफ से मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना जो अनाउंसमेंट की गई थी, जो महिलाओं के खाते में पैसे आ रहे थे, कई सारी किस्तें महिलाओं के खाते में आ चुकी थी। माना ऐसा जा रहा है कि आदिवासी वहां के वोटर्स और खास तौर पर झारखंड की जो महिलाएं हैं, महिला जो वोटर्स हैं, उनका रुझान इस बार जो बनता हुआ दिखा है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस jharkhand mukti morcha के गठबंधन वाले दल की तरफ ज्यादा खिंचता हुआ जा रहा है अंत अंत में। अब ऐसी स्थिति में एक और बात को लेकर के kalpana soren ने भारतीय जनता पार्टी पर प्रहार किया। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के साथ साथ ही kalpana soren ने खतियान का भी जिक्र किया। खतियान दरअसल झारखंड के लिए जो एक तरीके से ऐसा मुद्दा है, उन्नीस सौ बत्तीस से लेकर के अब तक जिस मामले को लेकर के खूब सियासत भी हुई, लेकिन hemant soren की सरकार ने खतियान का प्रस्ताव पारित कर दिया। खतियान का जिक्र करके लोगों का विश्वास kalpana soren ने जीता। खतियान दरअसल hemant soren का मास्टर स्ट्रोक है जिसका प्रस्ताव उनकी सरकार पारित कर चुकी है। अब आइए आपको बताते हैं कि आखिर क्या है खतियान और उसके मसौदे में है क्या। एक रिपोर्ट के मुताबिक इस विधेयक में कहा गया कि दो हज़ार दो के स्थानीय निवासियों की नीति को दो जनहित याचिकाओं के जरिए झारखंड हाईकोर्ट के समक्ष चुनौती दी गई थी, जिसमें स्थानीय व्यक्तियों की परिभाषा को अलग रखा और नए सिरे से या फिर से परिभाषित करने और राज्य के प्रासंगिक इतिहास को ध्यान में रखते हुए स्थानीय व्यक्तियों के निर्धारण के लिए गाइडलाइन तय करने का निर्देश दिया। मौजूदा जो मसौदा है, जो ये खतियान का मसौदा, जिस मसौदे को प्रस्ताव की शक्ल में पारित किया था jharkhand mukti morcha की सरकार ने, उस विधेयक के मुताबिक उन लोगों को झारखंड का स्थायी निवासी माना जाएगा जिनके पूर्वजों के नाम साल उन्नीस सौ बत्तीस या उससे पहले का खतियान है। भूमिहीन व्यक्तियों के मामले में स्थानीय व्यक्तियों की पहचान ग्राम सभाओं द्वारा संस्कृति, स्थानीय रीति रिवाजों, परंपराओं के आधार पर की जाएगी। ये इस विधेयक में था। अब सवाल यह है कि इस विधेयक के फायदे और नुकसान क्या क्या हैं। दरअसल विधेयक के फायदों का जिक्र करें तो इसमें स्थानीय लोगों को फायदे ही फायदे होंगे और यही मास्टर स्ट्रोक है hemant soren का। झारखंड के स्थानीय लोगों को रोजगार से लेकर व्यापार, प्राकृतिक संसाधन, स्थानीय पारंपरिक और सांस्कृतिक और वाणिज्यिक उद्यमों में न केवल फायदा होगा बल्कि उन्हें तरजीह दी जाएगी। हालांकि इस विधेयक के सामने कानूनी अड़चनों से बढ़ने के बचने की भी एक बड़ी चुनौती है। साल दो हज़ार दो में बाबूलाल मरांडी सरकार भी इसी तरीके की नीति लेकर के आई थी, मगर अदालतों ने इसे रद्द कर दिया था। हालांकि सोरेन कैबिनेट ने स्पष्ट कहा कि कानूनी अड़चन से बचने के लिए यह कानून तब लागू नहीं होगा जब तक इसके संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल नहीं कर दिया जाता। आपको बताएं कि संविधान की नौवीं अनुसूची में केंद्रीय और राज्य कानूनों की एक सूची है जिसे अदालत में चुनौती नहीं दी जा सकती। हालांकि कई बार कोर्ट ने कहा कि अगर इससे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है या फिर संविधान की मूल भावना से छेड़छाड़ होती है तो इसकी समीक्षा की जा सकती है। अब सोचिए, चुनाव से, मतदान से ठीक दो दिन पहले जिस तरीके से हाईकोर्ट का फैसला आया मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को लेकर के, जो भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ा झटका है और jharkhand mukti morcha और कांग्रेस के लिए एक वरदान की तरह से है, क्योंकि अब उस योजना को उसका एक्सटेंशन देते हुए, उसकी धनराशि को भी बढ़ाते हुए इस गठबंधन ने उसे पच्चीस सौ रुपए करने की घोषणा की है। यानी कि सरकार बनी तो वो पैसा जो ग्यारह सौ मिल रहा था महिलाओं को, वो पच्चीस सौ मिलेगा। दूसरी तरफ खतियान का बार बार जिक्र kalpana soren अपने भाषणों में करती हैं। मैया सम्मान योजना, खतियान, उन दोनों को लेकर के जिस तरीके से bjp की नीतियों को कुरेदती हैं, bjp की नीतियों पर प्रहार करती हैं, भारतीय जनता पार्टी के नारे, दावे और वादों का जिक्र करके जिस तरीके से वो ललकारती हैं और अपनी शैली में, अपने अंदाज में जिस तरीके से वो अपने भाषणों में, अपनी रैलियों में जानती हैं, जाती हैं, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल और दूसरे तमाम ऐसे आदाब और सलाम और नमस्कार के उन शब्दों का प्रयोग करती हैं जिससे जुड़ा कोई भी शख्स अगर रहता हो तो उसको अपनी तरफ खींचने में, उससे कनेक्ट करने में आसानी हो। और यही वजह है कि इतने कम वक्त में एक हाउसवाइफ से लेकर के एक राजनीति के दुनिया में कदम रखने के बाद जिस तरीके से उन्होंने जिस अंदाज में अपनी न सिर्फ पहचान बनाई बल्कि एक बड़े नेता की शक्ल में अपने आप को स्थापित करने की कोशिशों में कामयाबी हासिल की, उससे ऐसा बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अब झारखंड में भारतीय जनता पार्टी की नींव दरक गई है और kalpana soren के इस दांव से bjp पिछड़ चुकी है, बहुत पीछे जा चुकी है।